नमस्कार दोस्तों, Pious Astro में आपका स्वागत है। कहीं आपके जीवन में आने वाली परेशानियों का कारण गण्डमूल नक्षत्र तो नहीं? कहीं आप गण्डमूल नक्षत्र में पैदा तो नहीं हुए जिसके कारण आपको जीवन में परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है? जब बच्चा पैदा होता है तो लोग ज्योतिषी के पास जाते हैं और पूछते हैं, हमारा बच्चा मूलों में पैदा तो नहीं हुआ या सतैसा तो नहीं लगा है? अनेक ज्योतिष ग्रंथों में गंडात अर्थात गंडमूल नक्षत्र का उल्लेख है। बृहत् पराशर होरा शास्त्र, जातक पारिजात, जातकाभरणं इत्यादि ग्रंथों में इसका उल्लेख मिलता है। इनमें बताया गया है कि गण्डमूल नक्षत्र के सभी चरणों का अलग-अलग फल होता है। तो आइए उस पर एक संक्षिप्त चर्चा कर लेते हैं और उसके उपाय भी जान लेते हैं। वीडियो के अंत में आपको एक ऐसा उपाय भी बताएंगे जिससे यदि आपके सताइसा के कारण आपको लाइफ में दिक्कतें आ रही हैं तो आप उनका समाधान स्वयं कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा और अगर नए हो तो सब्सक्राइब कर दें। ज्योतिष में अवधारणा है कि गण्डमूल नक्षत्र में जन्म लेने वाले जातक स्वयं, माता-पिता या सगे संबंधियों के लिए कष्टकारी होते हैं। जैसे हर ग्रह शुभ और अशुभ प्रभाव देते हैं, ऐसे ही हर नक्षत्र शुभ और अशुभ प्रभाव देते हैं। गण्डमूल नक्षत्र भी कई बार शुभ होते हैं तो कई बार अशुभ भी होते हैं। इसलिए जब नक्षत्र का नेगेटिव प्रभाव दिखाई दे तभी इसके उपाय कराने की आवश्यकता है, अन्यथा नहीं। आइए समझते हैं कि गण्डमूल नक्षत्र बनते कैसे हैं। राशि और नक्षत्र का जब एक ही स्थान पर उदय होता है, एक ही अंश पर उदय होता है, तो उस आधार पर गण्डमूल नक्षत्र का निर्माण होता है। इसके निर्माण के लिए कुल छह परिस्थितियां बनती हैं, जिनमें तीन नक्षत्र गंड कहे जाते हैं और तीन नक्षत्र मूल कहे जाते हैं। इसके लिए दो ग्रह बहुत जरूरी माने गए हैं, पहला केतु और दूसरा बुध। आपने तुलसीदास जी का नाम सुना होगा, जिन्होंने रामचरितमानस की रचना की थी। वह भी गण्डमूल नक्षत्र में पैदा हुए थे और कहा जाता है कि जीवन में उन्हें बड़े कष्ट उठाने पड़े थे। मुट्ठी भर अन्न के लिए भी कई बार उनको तरसना पड़ जाता था। प्रत्येक व्यक्ति पर नक्षत्र के अनुसार अलग-अलग फल पड़ता है, इसलिए आप पहले अपनी कुंडली का अध्ययन करिए, फिर आप इस निष्कर्ष पर पहुंचे कि आपका नक्षत्र बुरा है या अच्छा। आप कैसे पता लगा सकते हैं कि आप कौन से नक्षत्र में पैदा हुए हैं? सबसे पहले तो आप राशि के नाम से पता लगा सकते हैं। दूसरा तरीका है कि कोई भी कुंडली का सॉफ्टवेयर डाउनलोड कीजिए और उसके बाद आप उसमें अपनी इंफॉर्मेशन भरिए और कुंडली को निकाल लीजिए। यदि हिंदी में है तो मूल विवरण और अगर अंग्रेजी में है तो बेसिक इंफॉर्मेशन पर आपको जाना है और वहां पर अपने नक्षत्र को चेक करना है कि हम किस नक्षत्र में पैदा हुए हैं। यदि आप इन छह नक्षत्रों में पैदा हुए हैं तो समझिएगा कि आप कहीं ना कहीं मूल नक्षत्र से जुड़े हुए हैं। वो नक्षत्र हैं अश्वनी, अश्लेषा, मघा, ज्येष्ठा, मूल व रेवती। केतु के पहले गंडमूल नक्षत्र को अश्विनी नक्षत्र कहते हैं। अश्विनी नक्षत्र मेष राशि में शून्य अंश से आरंभ होकर तेरह अंश बीस मिनट तक रहता है। जन्म के समय यदि चंद्रमा इन अंशों में स्थित होता है तो इसे गंडमूल नक्षत्र में माना जाता है। जीवन में आने वाली कठिनाइयों के लिए लोग ज्यादातर एस आर के यानी शनि, राहु और केतु को दोष देते हैं, परंतु सबसे ज्यादा मानसिक तकलीफ आपको चंद्र ही देता है। अगर चंद्र कुंडली में खराब है तो गंडमूल नक्षत्र आप पर बहुत प्रभावी होंगे, लेकिन यदि आपका चंद्र स्ट्रांग है तो समझिएगा कि फिर को सताइशा और किसी तरह का मूल नक्षत्र आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। हालांकि हमने चंद्र के ऊपर एक वीडियो बनाई है, आप चाहें तो उसे जाकर देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अश्वनी नक्षत्र के प्रथम चरण में जन्म लेने पर जातक को कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। इस नक्षत्र में जन्म लेने वाला बच्चा अपने पिता पर भारी कहा जाता है। कहा जाता है कि उसके जन्म लेने के बाद पिता को स्वास्थ्य में हानि हो सकती है, लेकिन इसके साथ आपको कुंडली में सूर्य की स्थिति को भी देखना होगा। यह समय केवल सात वर्ष तक परेशान करता है, क्योंकि केतु की दशा सात वर्ष की होती है। अश्वनी नक्षत्र के दूसरे चरण में जन्म लेने वाला बच्चा सुखी जीवन जीता है। तीसरे चरण में जन्म लेने वाला बच्चा उच्च पद को प्राप्त होता है। उसे बहुत सारे जीवन में अवसर प्रदान होते हैं आगे बढ़ने के। उसे मित्रों का लाभ पूरा मिलता है। वह घूमने फिरने का थोड़ा शौकीन होता है, इसलिए ऐसे लोग थोड़ा एक स्थान पर टिककर नहीं रहते हैं, लेकिन ये नुकसानदेह नहीं होता। चौथा चरण जातक को राज सम्मान की प्राप्ति कराता है, लेकिन स्वास्थ्य संबंधी दिक्कतें उसको रहती हैं। अगला नक्षत्र मघा नक्षत्र है, जो सिंह राशि में आती है। यहाँ चंद्रमा शून्य से लेकर और तेरह अंश चालीस मिनट तक रहता है। यदि इस बीच में बच्चा पैदा हुआ है तो उसे मघा नक्षत्र में माना जाएगा और मघा नक्षत्र के पहले चरण का फल है कि बच्चा अपनी मां पर भारी होता है, मां के लिए बहुत कष्ट आते हैं। दूसरे चरण में जन्म लेने वाला बच्चा थोड़ा सा पिता पर भारी होता है, उसको स्वास्थ्य संबंधित और धन संबंधित हानियों का सामना करना पड़ता है। जबकि तीसरे चरण में जन्म लेने वाला बच्चा सुखी जीवन प्राप्त करता है। यदि बच्चे का जन्म मघा नक्षत्र के चौथे चरण में हुआ है तो वह अपने कार्य क्षेत्र में तरक्की प्राप्त करता है और ऐसे लोगों को उच्च शिक्षा भी प्राप्त होती है। अगला नक्षत्र मूल नक्षत्र है। यह केतु का ही नक्षत्र है। जब चंद्रमा धनु राशि में शून्य से तेरह अंश बीस मिनट तक होते हैं तब इस नक्षत्र का उदय होता है। इस नक्षत्र में जन्मे जातकों के माता-पिता को तकलीफ का सामना करना पड़ता है। यदि बच्चा पहले चरण में पैदा हुआ है तो माता-पिता के लिए अशुभ माना गया है। ऐसी स्थिति में उनका जीवन थोड़ा कष्टपूर्ण होता है। मूल नक्षत्र के दूसरे चरण में भी कुछ यही हाल होता है। तीसरे चरण में हुआ हो तो वह स्वयं की संपत्ति को नष्ट कर देता है या ऐसा बच्चा अपनी संपत्ति से वंचित हो जाता है, इन्हें पैतृक संपत्ति नहीं मिल पाती है। यदि बालक चौथे चरण में पैदा हुआ है तो वह जीवन पर्यंत सुखी रहता है, परंतु जीवन में एक बार उसे बहुत बड़ा लॉस उठाना पड़ता है, यानी बहुत बड़ी धनहानि उसको होती ही है। अश्लेषा नक्षत्र, यह बुध का नक्षत्र है। जब चंद्रमा कर्क राशि में 16 अंश 40 मिनट से लेकर और 30 अंश तक रहता है तो उस समय अश्लेषा नक्षत्र लगता है। अश्लेषा नक्षत्र के प्रथम चरण में जन्म होने पर किसी प्रकार का अशुभ दोष तो नहीं लगता, परंतु फिर भी ऐसे व्यक्ति को धन हानि उठानी पड़ती है। दूसरे चरण में जन्म लेने वाला जातक अपने भाई बहनों के लिए कष्टकारी होता है और जातक को पैतृक संपत्ति का नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। तीसरे चरण में जन्म लेने वाले को माता-पिता का कष्ट होता है और चतुर्थ चरण में जन्म लेने वाला बच्चा आर्थिक हानि तथा शारीरिक कष्ट उठाता है। ज्येष्ठा नक्षत्र वृश्चिक राशि में 16 अंश 40 मिनट से लेकर 30 अंश तक ज्येष्ठा नक्षत्र रहता है। इसके स्वामी भी बुध होते हैं। वैदिक ज्योतिष के अनुसार ज्येष्ठा नक्षत्र को अशुभ नक्षत्रों में रखा गया है। ज्येष्ठा नक्षत्र के प्रथम चरण में जन्म लेने वाले बच्चे बड़े भाई बहनों के लिए कष्टकारी होते हैं। ज्यादातर ऐसे बच्चों के बड़े भाई बहन होते ही नहीं है और अगर हुए तो कहीं ना कहीं उनके साथ कोई दुर्घटना हो जाती है। दूसरे चरण में जन्म लेने वाला बच्चा अपने छोटे भाई बहनों के लिए शुभ नहीं होता। तीसरे चरण में जन्म लेने वाला जातक अपनी माता के लिए शुभ नहीं होता। चौथे चरण में जन्म लेने वाला जातक स्वयं के लिए शुभ नहीं होता। वह किसी न किसी तरह के कृत्यों में फंसा रहता है जिसके कारण उसको जेल अथवा धन हानि या किसी तरह के लिटिगेशन का सामना करना पड़ता है। रेवती नक्षत्र मीन राशि में 16 अंश 40 मिनट से लेकर 30 अंश तक रेवती नक्षत्र होता है। यह बुध का नक्षत्र है। यदि जन्म रेवती नक्षत्र के प्रथम चरण में हुआ है तो जीवन आराम से बीतता है और आर्थिक लाभ होता है। दूसरे चरण में जन्म होने पर बहुत मेहनत करनी पड़ती है और अच्छी नौकरी भी लगती है, साथ ही व्यवसाय में कामयाबी भी मिलती है, पर ऐसे लोगों को भूमि में हानि हो सकती है। रेवती नक्षत्र के तीसरे चरण में जन्म लेने वाला जातक धन संपत्ति का सुख प्राप्त होता है, परंतु इस धन के जाने की संभावना बनी रहती है। चतुर्थ चरण में जन्म लेने वाला जातक स्वयं के लिए कष्टकारी होता है। कुछ विद्वानों का यह भी मानना है कि इस नक्षत्र में जन्म लेने वाले बच्चे अपने माता-पिता के लिए कष्टकारी होते हैं और इनके जन्म के तुरंत बाद माता-पिता को काफी नुकसान भी होता है। दोस्तों, यदि जातक अश्लेषा, ज्येष्ठा या रेवती नक्षत्र में पैदा हुआ है तो उस नक्षत्र के स्वामी बुध होते हैं। आपको ये चेक करना है कि आपका बच्चा या आप तोतले तो नहीं बोलते, स को फ यानी शब्दों के अंदर कोई दिक्कत तो नहीं है, या फिर हकलाते तो नहीं है। यदि ऐसा है तो फिर यह नक्षत्र आपको नेगेटिव यानी नकारात्मक प्रभाव दे रहे हैं, आपको फिर इसका उपाय जरूर कराना चाहिए। गंडमूल नक्षत्र के उपाय के लिए सबसे अच्छा तरीका होता है इसकी पूजा करा लेना। विधिवत पूजा कराइए, काफी अच्छा रहता है। लेकिन यदि आपके पास धन नहीं है तो फिर आपको एक ऐसा उपाय बताते हैं जो सब कर सकते हैं और बहुत ही कारगर भी है। जैसा कि कहा जाता है कि इस धरती पर पाई जाने वाली हर चीज, हर मनुष्य, हर वस्तु किसी न किसी ग्रह से जुड़ी होती है। अगर आप उसका दान करते हैं, उन चीजों का संचय करते हैं, तो वह ग्रह कमजोर या शक्तिशाली हो सकता है। मूली एक ऐसी वस्तु है, ऐसी औषधि है जिसके अंदर केतु और बुध दोनों का प्रभाव पूरी तरह से पाया जाता है। इसलिए सत्ताईसा के लिए कई विद्वान लोग यह भी बताते हैं कि आपको मूली का प्रयोग करना चाहिए। सबसे पहली बात, अगर आपको लगता है कि आपका बच्चा सताइसा में होने वाला है या हो गया है, तो शुरू के 27 दिन तक पिता को अपने बच्चे का चेहरा नहीं देखना चाहिए। पत्ते समेत मूली को ले जाकर बच्चे के सिरहाने रख देना चाहिए, जहां पर जच्चा और बच्चा दोनों हों। उसके बाद 24 घंटे के बाद इस मूली को ले जाकर किसी बहते पानी में छोड़ देना चाहिए। ऐसा लगातार 27 दिन करना चाहिए। इससे सत्ताईसा मूल नक्षत्र गंड मूल का प्रभाव समाप्त हो जाता है। माफ कीजिएगा दोस्तों, समाप्त नहीं, इसका प्रभाव कम हो जाता है। ऐसे लोग जो अब बड़े हो चुके हैं और कोई उपाय नहीं कर सकते, यानी वो 27 दिन निकल गए हैं, अब आपकी उम्र 20 साल से ऊपर हो चुकी है, तो ऐसी स्थिति में आप अपने देवता की पूजा कर सकते हैं जिस नक्षत्र से आप बिलोंग करते हैं, यानी जिस नक्षत्र में आप पैदा हुए थे उस नक्षत्र के देवता की पूजा कर सकते हैं। यदि आप अश्विनी नक्षत्र में पैदा हुए हैं तो आपको अश्विनी कुमारों की पूजा करनी चाहिए। अश्लेषा नक्षत्र में पैदा हुए हैं तो बुध की पूजा करनी चाहिए। मघा नक्षत्र में पैदा हुए हैं तो पितरों की पूजा करनी चाहिए। ज्येष्ठा नक्षत्र में पैदा हुए हैं तो इंद्र की पूजा करनी चाहिए। मूल नक्षत्र में पैदा हुए हैं तो केतु की पूजा करनी चाहिए। अगर रेवती नक्षत्र में पैदा हुए हैं तो सूर्य की पूजा करनी चाहिए। इस तरह से आप अपने नक्षत्र देव की पूजा करके भी लाभ प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा अश्विनी, मघा और मूल नक्षत्र में पैदा हुए बच्चे गणेश जी की पूजा कर सकते हैं और ज्येष्ठा, अश्लेषा और रेवती नक्षत्र में पैदा हुए लोग बुध की आराधना कर सकते हैं या माँ दुर्गा की पूजा करने पर भी उन्हें पूरा लाभ मिलेगा। गंडमूल नक्षत्र की पूजा के लिए संबंधित नक्षत्र के 11,000 बार जाप किए जाते हैं। पूजा में 27 अलग-अलग जगहों का पानी एकत्रित किया जाता है। 27 अलग-अलग पेड़ों की लकड़ियों से हवन किया जाता है। पूजा होने के बाद 27 पंडितों को दक्षिणा दी जाती है और बच्चे द्वारा पहने गए वस्त्रों का दान किया जाता है। विधिवत सामग्री एकत्रित करके हवन किया जाता है। इसके लिए आप किसी योग्य ब्राह्मण से मिल सकते हैं जो आपको इसकी पूरी विधि भी बताएगा। यदि यह पूजा 27 दिन में नहीं हुई तो 27 माह या 27 वर्ष में भी करा सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, हम इसी तरह काम की जानकारी लाते रहेंगे।